श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि साल का पहला गुरुवार का दिन आ गया है और ये जो वीडियो है वो है दर्द की समस्या को ख़त्म करने के लिए। काफ़ी लोगों के मैसेज आए मुझे इंस्टाग्राम पे, भैया हमारी बॉडी में यहाँ पेन होता है, वहाँ पेन तो होता है, उसके लिए कोई ईजी सा उपाय बताएं। तो बस आपको एक पीली सी चीज़ महादेव के शिवलिंग के ऊपर रख देनी है, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से समझाऊंगा। कितना भी पुराना दर्द हो, कितना भी बड़ा दर्द हो, वो सारा पेन, सारा दर्द आपका ख़त्म होगा। ठीक है, कैसे करना है, वो कौन सी पीली चीज़ है, इसकी बात करेंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है ना। चलो समझते हैं इस हम लोग पहले उपाय को। स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा कुछ, ये है आपके सामने, इसको बोलते हैं जनेऊ, है ना। यहाँ पे देखो जनेऊ दो तरीके के होते हैं। ये जो आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है ये है सफ़ेद जनेऊ, एक आता है पीला जनेऊ। हमें पीला जनेऊ मार्केट से खरीदना नहीं है, हमें लेना होगा सफ़ेद जनेऊ सात। कितने? सात सफ़ेद जनेऊ लेना। अब इस सफ़ेद जनेऊ को हमें करना होगा पीला। कैसे करोगे? वैसे तो गुरुजी की जो किताब है, बुक है, उसमें ये लिखा हुआ है कि आपको करना होगा हल्दी से पीला, लेकिन काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं, भैया हल्दी महादेव को नहीं चढ़ाई जाती, नहीं चढ़ाई जाती, तो हम क्या करें? तो अगर आपको हल्दी लगाना हो तो लगा सकते हो, उसका कोई दोष नहीं है, क्योंकि किताब में तो गुरुजी ने वही लिखा है। बट अगर आपको डाउट है तो आपके घर में अगर पीला चंदन हो तो पीले चंदन से इन सात की सातों जनेऊ को आपको करना होगा पीला। ठीक है, कर लिया पीला, और उसके बाद में लेके चले जाना कहाँ पे, महादेव के शिवलिंग के पास में। फेस रखना उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। एक लोटा जल पहुंचते ही सबसे पहले महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए समर्पित करना। ठीक है, जल चढ़ा दिया। अब आपके पास में सात जनेऊ हैं, अरे हैं कि नहीं है? तो उन सात की सातों जनेऊ को महादेव के शिवलिंग के ऊपर आपको पहनाने जाना है। एक एक करके, एक साथ मत पहनाना, एक एक करके महादेव के शिवलिंग के ऊपर आपको पहनाना होगा। जब आप पहनाओगे तो यहाँ पर आपको महादेव का अवधूतेश्वर महादेव, कौन से महादेव? अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेंगे, हाथ जोड़ करके महादेव से विनती करेंगे, महादेव हमारी बॉडी में या फिर हमारे शरीर में यहाँ पे दर्द रहता है, यहाँ पे पेन होता है, आप हमारी इस दर्द की समस्या को ख़त्म करें। अपने अकॉर्डिंग जैसे भी प्रार्थना करनी हो कर लेना। सिर्फ और सिर्फ हफ्ते में एक बार उपाय को करके देख लेना। दो से तीन हफ्ते करना है, बहुत हम बहुत लंबे टाइम तक नहीं करना, दो से तीन हफ्ते तक हफ्ते में एक बार किसी भी दिन आपका मन करे, किसी भी समय, सुबह दोपहर शाम रात करके देख लीजिएगा। इजी उपाय था। आपकी बॉडी में पुराने से पुराना पेन होगा, चाहे कमर दर्द है, सर में दर्द होता है, माइग्रेन की प्रॉब्लम है, वो सारी समस्याएं आपकी ख़त्म ज़रूर होंगी। ठीक है, पहली बात आपको समझ में आई। चलो तो आगे बढ़ते हैं इसी वीडियो में हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और ये जो दूसरा उपाय है, उपाय सबसे पहले समझो कि इसके फ़ायदे क्या हैं। पहला फ़ायदा तो ये है कि अगर आपके घर में कोई भी इंसान बहुत क्रोध कर रहा है, बहुत गुस्से वाला इंसान है, चिड़चिड़ हमेशा करता है, तो कर सकते हैं। दूसरा ये उपाय आप बीमारी के लिए भी कर सकते हैं, है ना। समझने की कोशिश करेंगे।
यहाँ पे आपके सामने दाल दिख रही है, ये कौन सी दाल है? चने की दाल। इस उपाय को हमेशा नहीं कर सकते, सिर्फ और सिर्फ गुरुवार के दिन करना है, ठीक है। चने की दाल लेना, गिन करके 21 दाने लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना। कितने? 21 चने की दाल लेंगे। साथ ही साथ एक तांबे के लोटे में जल भी भर लेना, वो जल आपका अपने घर से हो और लेके पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास में। क्रम समझेंगे, तरीका समझेंगे कैसे करना होगा। जो आपके पास में 21 दाल है ना, उस 21 दाल को सबसे पहले महादेव के शिवलिंग के ठीक ऊपर समर्पित कर देंगे, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ध्यान करके, ठीक है। जब आप चने की दाल को चढ़ाएंगे तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, और इसी चने की दाल के ऊपर जब एक लोटा जल जो आप अपने घर से लाए हैं वो चढ़ाएंगे तो यहाँ पे आपको कुंदकेश्वर महादेव के नाम से चढ़ाना होगा। कौन से महादेव? कुंदकेश्वर महादेव। अब एक बात और समझो, जब जल आप चढ़ा रहे हो ना, तो जो जल की धार गिराओगे ना, बहुत धीरे धीरे स्लो मोशन में गिराना, ताकि जो चना आपने चढ़ाया है, चने की दाल, वो बहुत इधर उधर कहीं जाए ना। और जितना भी चने की दाल आपने चढ़ाया है 21 के 21, उन सभी के सभी चने की दाल को उठाएंगे और लेके चले जाएंगे आप कहाँ पे? अपने घर पे। जो भी व्यक्ति आपके घर में क्रोध करता है, गुस्सा करता है, घर पे लेके जाओ, जहाँ पे आप अपने घर में दाल रखते हो ना, उस दाल वाले डिब्बे में उस चने की दाल को मिक्स कर देना और सभी लोग खाना। जो भी इंसान गुस्सा करता है, बीमारी होगी, उसकी गुस्से की हैबिट खत्म हो जाएगी, उसकी जो बुरा, जो बीमारी बहुत ही पुरानी होगी, वो सारी बीमारियाँ उसकी खत्म होंगी, है ना। करिएगा ज़रूर इस उपाय को। तो दो उपाय की बात हमने कर ली है, आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। और गुरुवार का दिन है तो आपको धन संपदा का ये उपाय कमल गट्टे वाला आपको मैं ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। समझने की कोशिश करेंगे इस तीसरे उपाय को, लेकिन उससे पहले जल्दी से वीडियो को लाइक करेंगे। मुझे पता है आप लोग वीडियो लाइक क्यों नहीं करते हैं, तो जल्दी से वीडियो को लाइक किया करिए। और जितने भी भाई बहन मेरी इस आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, है ना। देखो ये उपाय मैंने आपको बताया धन संपदा के लिए है, पैसों के लिए है। यहाँ पे स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा कमल गट्टे, किसी भी पूजा पाठ के स्टोर पे इजीली मिलेगा। एक कमल गट्टे लेना, ठीक है, ले लिया। साथ ही साथ यहाँ पे आपके सामने बहुत अलग-अलग तरीके के फूल दिख रहे हैं। कोशिश करेंगे कि आप एक सफ़ेद फूल लेना। काफ़ी लोग कह रहे थे भैया इस टाइम पे इस मौसम में सफ़ेद फूल नहीं मिलता, तो नहीं मिलता है तो कोई भी एक सफ़ेद, कोई भी एक फूल ले सकते हो, है ना। एक तांबे के लोटे में जल भरना, इस जल के अंदर सिर्फ और सिर्फ जो एक कमल गट्टा आपने लिया है उस कमल गट्टे को ही डालेंगे और कुछ मत डालना, सफ़ेद फूल को मत डालना। लेके पहुंचेंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। यहाँ पे नियम समझो, इस उपाय को शाम के टाइम पे प्रदोष काल में करना है और ऐसे मंदिर में करना है जहाँ पे महादेव एकांत में बैठे हों, लोगों का आना जाना बहुत रेयर हो, बहुत कम हो, चाहे वो छोटा सा शिवलिंग हो चाहे वो बड़ा सा शिवलिंग हो, लेकिन लोगों का आना जाना बहुत कम हो, ठीक है।
जो आपके पास में एक फूल है ना, उस सबसे पहले उस एक फूल को महादेव के शिवलिंग के ऊपर रख देंगे, ठीक है। और रखने के बाद में जो आपके पास में कमल गट्टे का जल है वो आपको समर्पित करना होगा कुंदकेश्वर महादेव के नाम से। धन संपदा के लिए, बीमारी को ख़त्म करने के लिए कुंदकेश्वर महादेव का नाम लिया जाता है, तो उनके नाम से जल को चढ़ा देना। कितनी भी पुरानी बीमारियां होंगी, कितने भी पुराने आपके घर में धन संपदा की प्रॉब्लम होगी, वो खत्म होगी, ठीक है। बीमारी के लिए कर रहे हो तो महादेव से बीमारी की प्रार्थना करेंगे, धन संपदा के लिए कर रहे हो तो महादेव से धन की प्रार्थना करेंगे, ठीक है। करके ज़रूर देखिएगा इस उपाय को। गुरुवार का पर्व है, पौष महीना चल रहा है, पहला गुरुवार है, साल का भी पहला गुरुवार है, तो करिएगा ज़रूर। ऐसा संयोग बहुत ही कम देखने को मिलता है, है ना। तीन आपको समझ में आ गए होंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो में हम लोग अपने चौथे उपाय और इस वीडियो का आखिरी उपाय है ना। यह उपाय आपको करना होगा धतूरे से। मैं उपाय धतूरे वाला इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये जो मौसम चल रहा है, वेदर चल रहा है ना, इसमें धतूरा आपको बहुत ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलेगा, ठीक है। देखो उसके लिए सब, लेकिन सबसे पहले आप ये समझ लो कि अगर ये उपाय आप करने जाते हो तो फ़ायदा क्या होगा। ये उपाय भी बीमारी के लिए ही है। देखो मैं ज़्यादातर वीडियो बीमारी के लिए इसलिए बताता हूँ ना ताकि आप निरोगी रहें, पैसे भले ही थोड़े बहुत कम रहे ना, बट आप स्वस्थ रहें, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या करोगे, एक धतूरा लेना, इससे ज़्यादा मत लेना। धतूरे के साथ हमें लेना होगा हल्दी। जैसे ही हल्दी का मैं नाम लेता हूँ लोग चौंक जाते हैं। जब गुरुजी की कथा बहुत पहले, 1 से 2 साल पहले चल रही थी, तो कहीं की कथा थी, उसमें गुरुजी ने बोला था कि आपको हल्दी की जो गांठ होगी उसको पीस के पाउडर बनाना है और इस धतूरे को आपको करना होगा पीला। क्या करना है? पीला। और पीला करने का माध्यम है कि आपको उसी हल्दी में धतूरे को मिलाना है। लेकिन काफ़ी लोग डरते हैं कि भैया कैसे करें कैसे करें। तो अगर आपको हल्दी नहीं लेना है तो आप चाहें तो पीला चंदन से भी इस धतूरे को पीला कर लो। इतना अच्छे से पीला करना ना, जो हरा वाला पोर्शन, कांटे वाला भाग दिख रहा है ना, वो कहीं से हरा ना दिखे, इतना ज़्यादा लगाना है ना। और उसके बाद में उस धतूरे को लेके पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। फेस रखना उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन, और सबसे पहले वहां पहुंच के एक लोटा जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करेंगे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ध्यान करके, है ना। अभी मैंने आपको बताया था कि बीमारी को खत्म करने के लिए और धन संपदा के लिए कौन से महादेव का नाम लिया जाता है, तो वो नाम है कुंदकेश्वर महादेव। जो आपके पास में पीला धतूरा है उसको महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देंगे। जो भी इंसान आपके घर में बीमार रहता है उस इंसान का नाम और गोत्र बोल करके कुंदकेश्वर महादेव के नाम से चढ़ा देना। कितनी भी पुरानी, कितनी भी बड़ी बीमारियां होंगी वो धीरे धीरे करके खत्म जरूर होंगी, ठीक है। इस उपाय को भी आप किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी वक्त कर सकते हैं, बस हफ्ते में एक दिन करना स्टार्ट ज़रूर करिएगा, ठीक है। करके देखिएगा, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। कोशिश की है मैंने इस पूरी वीडियो में आपको 4 उपाय बताए हैं, जो उपाय आपकी फैमिली के लिए, आपके लिए अच्छे हों। कोई सा भी उपाय आप कर सकते हैं, मन हो सारे कर लो, मन हो एक करो, मन हो दो करो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। कुछ पूछना है तो आप चाहें तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर आप चाहें तो मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, नीचे ज्वाइन का बटन दिख रहा है, वहाँ पे ज्वाइन होके आप हमसे फ़ोन पे बातें कर सकते हैं।
मैसेज से बातें करनी है तो इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक फॉलो करें, जिसके लिए सर्च करना होगा The Natural Planet 108, वहाँ पे भी हम लोग बातें कर सकते हैं। बाकी मेरी इस आवाज़ को यहाँ पे जितने भी लोग पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।